हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जैसे कि दोस्तों मेरा नाम है शोभित और दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं bsc agriculture 1st semester वाले वालों के लिए लेकर के आया हूँ subject agronomy, fundamentals of agronomy, जो कि दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर होता है और बहुत ही अच्छा पेपर होना चाहिए आप सभी का। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लेके आया हूँ, वन लाइनर क्वेश्चन, जिनको आप एक बार रिपीट कर लेंगे दोस्तों, इसमें से बहुत ही ज़्यादा चांस हैं आपके पेपर में आने के। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, हमारा पहला क्वेश्चन है सस्य विज्ञान के पिता कौन है। दोस्तों इसका नाम लिखा लिखा हुआ है आगे, डॉक्टर पिट्रो डी क्रेसेंजी हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ओपस रुरेलियम कामोडारम, ओपस रुरेलियम कामोडारम के लेखक कौन है? तो दोस्तों डॉक्टर पिट्रोजी क्रेसेंजी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सस्य विज्ञान किस भाषा का शब्द है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हंड्रेड परसेंट आता ही है हर बार। तो ये दोस्तों ग्रीक भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, खरपतवार खरपतवार विज्ञान के जनक कौन है? तो डॉक्टर जेथ्रोटल हैं, जेथ्रोटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भू परिष्करण के जनक कौन है? तो भू परिष्करण के जो जनक है वो भी दोस्तों डॉक्टर जेथ्रोटल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धान का पौधा है, तो धान का पौधा जो दोस्तों होता है वो शॉर्ट डे, सेल्फ पॉलिनेटेड और सी थ्री प्लांट होता है। तीन में से कुछ भी दे सकते हैं। धान का पौधा है या तो देंगे शॉर्ट डे, या फिर दे सकते हैं सेल्फ पॉलिनेटेड, या फिर थ्री डी सी थ्री पौधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, धान में पुंकेसरों की संख्या होती है, तो दोस्तों हमारी छः होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धान उत्पादन में प्रथम स्थान किस देश का है? दोस्तों चीन का है, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धान में भारत का कौन सा स्थान है? धान की दृष्टि से भारत का दूसरा स्थान है, पहला चीन का, दूसरा भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डेपोंग विधि नर्सरी तैयार होती है बारह से चौदह दिन में। बहुत ही कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन है और कई बार आता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, श्री, इसको दोस्तों एस आर आई के नाम से जानते हैं, श्री विधि से धान की बीज दर होती है, तो दोस्तों कितनी बीज दर पड़ती है श्री पद्धति से? तो छः से सात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दृष्टि से दोस्तों इंपॉर्टेंट ये भी है। दोस्तों इस वीडियो में जो भी मैं लाया हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये सारे नोट्स यूपी कैटेट से रिलेटेड हैं, ये सारे नोट्स यूपी कैटेट के हैं, तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्री का पूरा नाम क्या है? System of rice inte intensification, system of rice intensification दोस्तों कई बार आ जाता है, श्री का पूरा नाम क्या है, तो इसका आप आसानी से लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, धान में बौन, धान में बौने पर का कारण है, तो बौने पर का क्या क्या कारण होता है दोस्तों? तो दोस्तों होता है डी जी यू जीन, इसकी कमी से दोस्तों बौनापन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की उत्परिवर्तन किस्म है, तो दोस्तों हमारी जगन्नाथ और प्रभावती है। धान की जो है उत्परिवर्तन किस्म क्या है? जगन्नाथ और प्रभावती। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संकर धान के पिता हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, संकर धान के पिता कौन दोस्तों? Yuan Long Pin. Next question हमारा, भारत में संकर धान के पिता हैं तो भारत में कौन है दोस्तों? विश्व में तो युवान लांग पिन है, भारत में है doctor S Siddiqui. Next question हमारा, धान की प्रथम संकर प्रजाति भारत में वन अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में आई थी दोस्तों, एक अप्रैल को उन्नीस सौ चौरानवे में आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, धान का खैरा रोग होता है तो किसकी कमी से होता है? ये भी दोस्तों कई बार आता है, जिंक की कमी से होता है धान का खैरा रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, अकियोची रोग का संबंध है, जो अकियोची रोग होता है वो दोस्तों किससे संबंधित है? वो धान से संबंधित है। खैरा रोग की तरह ये भी पूछा जाता है किससे संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मीथेन गैस प्रस्तावित होती है तो दोस्तों किससे प्रस्तावित होती है? धान के खेत से क्या निकलता है दोस्तों? मीथेन गैस निकलती है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धान का सबसे घातक कीट है तो दोस्तों हमारी गंधीवक है, सैनिक कीट है, दो दोस्तों हैं हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धान में किस रोग के कारण बंगाल अकाल आया था? ये दोस्तों हमारा भूरा धब्बा रोग के कारण आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बाहर धान की नर्सरी कितने दिनों में तैयार होती है? तो दोस्तों 21 से 25 दिन में तैयार हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धान का क्षेत्र है तो 143 मिली हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक किलोग्राम धान पैदा करने के लिए कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों बावन सौ लीटर, पाँच हज़ार दो सौ लीटर की पानी होती, पानी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, धान का प्रमुख खरपतवार नाशी क्या है? ये दोस्तों हमारा ब्यूटाक्लोर है, जिसको हम मचेटी के नाम से जानते हैं। ब्यूटाक्लोर खरपतवार नाशी ये दवाई आती है दोस्तों, इसको मचेटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एन डी आर अट्ठानवे और एन डी आर एक सौ अठारह प्रजाति किसकी है? तो दोस्तों हमारी धान की प्रजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूँ उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों दूसरा स्थान है, धान में भी दूसरा है और गेहूँ उत्पादन में भी दूसरा है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ में गुणसूत्रों की संख्या बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर टू एन पूछ रहा है तो बयालीस होते हैं और थ्री एन तिरसठ होते हैं। ठीक है दोस्तों, आप कोई भी ऑप्शन आ सकता है, टू एन बराबर बयालीस तो बयालीस होगा, अगर थ्री एन है तो तिरसठ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, गेहूँ में बौनेपन का कारण, गेहूँ में बौनापन किसके कारण आता है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है नेरिक टेन, नेरिक टेन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गेहूँ का उत्पत्ति स्थान है दोस्तों टर्की, दक्षिण पश्चिमी एशिया, जिसको हम टर्की के नाम से जानते हैं, दक्षिणी पश्चिमी एशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेलिस माइनर खरपतवार है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो ये दोस्तों गेहूँ का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उल्टा इसको बोल देते हैं कि गेहूँ का प्रमुख मतलब खरपतवार क्या है, तो दोस्तों आपको फेलिस माइनर लिखना है, जिसको गेहूँ के मामा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, गेहूँ का रेस्ट पेट है, तो रेस्ट पेट क्या होता है? चालीस ग्राम होता है। सो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, गेहूँ का टेस्ट पेट क्या होता है? तो गेहूँ का जो टेस्ट पेट है दोस्तों हमारा चालीस ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूँ का बी, गेहूँ की गेहूँ की बीज दर होती है, तो अप्रोक्सीमेटली दोस्तों सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से होती है। फिर अलग अलग जिस तरीके से आप बुआई करोगे उस तरीके से अलग अलग होती है। बाकी अगर देखा जाए सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। ड्यूलर से बुआई करने पर बीज दर, गेहूँ की बीज दर क्या होगी? तो पच्चीस से तीस किलोग्राम होगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विश्व का कितना प्रतिशत गेहूँ उगाया जाता है? तो बारह प्रतिशत गेहूँ उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गेहूँ की प्रथम सिंचाई किस अवस्था पर करनी चाहिए? वेरी इंपॉर्टेंट है और हर बार आता है दोस्तों, तो सी आर आई क्रांतिक अवस्था पर करनी चाहिए। आप समझ सकते हो सी आर आई पर करनी चाहिए, अभी सी आर आई का पूरा नाम भी पता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सी आर आई का पूरा नाम क्या होता है? तो इसका होता है crown root initiation, crown root initiation यानी ताजमूल अवस्था पर, शिखर जड़ बनते समय या ताजमूल अवस्था पर करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, गेहूँ का पौधा है तो कैसा है दोस्तों? ये हमारा दोस्तों लॉन्ग डे प्लांट है, जबकि धान का पौधा शॉर्ट डे प्लांट प्लांट था, ये हमारा लॉन्ग डे प्लांट है और सेल्फ पॉलिनेटेड ये भी है और सी थ्री पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, गेहूँ में पौधे पौधे से पौधे की दूरी रखते हैं तो कितनी होनी चाहिए? पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, करनाल वंट की खोज कब हुई थी? इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये हमारी उन्नीस सौ इकतीस में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ के जमाव के लिए उपयुक्त तापमान होना चाहिए, तो कितना तापमान होना चाहिए दोस्तों? पच्चीस से बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूँ और सरसों का अनुपात होता है, तो इसका अनुपात दोस्तों नौ अनुपात एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ट्रिटिकेल किसका किसका क्रॉस है? तो ट्रिटिकेल जो क्रॉस है वो गेहूँ और राई का होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों इस वीडियो में हमने पचास लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप लोग पूरा करा देंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी तरीके के वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। ये दोस्तों जितने भी मैं क्वेश्चन लाता हूँ मैं टॉप लेवल के ही लाता हूँ, इससे आपको बहुत ज़्यादा आने वाले पेपर्स में बीएससी एग्रीकल्चर या और भी एग्जाम्स आप देंगे, कैटेट से रिलेटेड ये क्वेश्चंस लाता हूँ मैं, कैटेट के नोट्स हैं, उसमें भी आपको बहुत ही हेल्प मिले।